मुल रूप से वॉलेंटेरिंग या स्वैम सेवा का मतलब है इच्छक होना या दूसरे शब्दों में जीवन के लिए पूरी तरह से हां बरना जादातर इनसान सुविधा जनक होने पर हां और सुविधा जनक ना होने पर ना होते हैं हां अगर कुछ मिल रहा है ना अगर उन्हें कुछ नहीं मिल रहा है एक वॉलेंटेर का मतलब है कि उसने बस एक चीज छोड़ दी है जो कि एक बड़ी महत्वपून चीज है उसने बस ये एक हिसाब छोड़ दिया है कि मुझे क्या मिलेगा अगर कोई इनसान इस एक गनित को छोड़ दे कि इससे मुझे क्या मिलेगा अगर उसने इससे छोड़ दिया तो अचानक से वो एक अजूबा बन जाता है ये एक ऐसी चीज है जिसे मैं लोगों को लगातार दिखा रहा हूँ कि हमारे वॉलेंटियर क्या कर सकते हैं अगर आप प्रोजेक्ट ग्रीन हैंड्स या ग्रामियन कायकल्प कारिक्रमों को देखें और लगबग हर चीज जो यहां की गई है उधारन के लिए ध्यानलिंग की गोल छट सिर्फ आपको बताने के लिए कि इसमें क्या लगता है मंदिर की छट इस तरह से बनी है कि उसमें कोई सीमेंट नहीं है कोई स्टील नहीं है कोई कॉंक्रीट नहीं है सरल तकनीक यह है कि सारी की सारी इंटें एक साथ गिरने के कोशिश कर रही हैं इसलिए वो नहीं गिर सकती यह ऐसा है मानिए सब लोग एक साथ दर्वाजे से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं और वो नहीं निकल सकते जब तक कि कोई पीछे हटने का सिष्टा चार नहीं दिखाता तभी वो जा पाएंगे पर इंटों में वो सिष्टा चार नहीं होता तो वो सब एक साथ नीचे आने की कोशिश कर रही हैं और नहीं आ सकती तो इसे बनने के लिए एक लाक असी हजार एंटे लगी ये एक लाक असी हजार एंटे हैं उन में से हर एक को हमारे स्वयम सेवकों ने एक हेक मिलिमीटर तक नहापा था अगर कोई थोड़ आला परवाह होता और जितना होना चाहिए कोई उससे दो मिलिमीटर आगे इट को रख देता तो ये पूरी चीज नीचे गिर सकती थी तो मैंने बैठ कर उनसे बात की और उनसे कहा रात बैठ कर नापते गए नापते गए नापते गए और उन्होंने इंटों को रख दिया और जब उन्हें इसे रखना है तो रखते समय जल्दी यल्दी करना है ताकि ये नीचे ना आ जाए एक बार में आपको एक चकर पूरा करना होता है और आज आप इसे देख रहे हैं मैं बस एक उदाहरन के तोर पर आपको बता रहा हूँ इस तरह की बहुत सारी चीज़े की गई है तो वो क्या है जो उनको प्रेरित करता है देखे जोश और जुनून से परे कुछ है प्रेरणा से परे भी कुछ है लाब से परे भी कुछ है जो कि एक इंसान के लिए बहुत महत्वपून होता है जिसको आमतोर पर ज़्यादा तर इंसान कभी नहीं खोचते उनका पूरा जीवन, फायदे और उम्मीदों उसके लिए कुछ जुनून और कुछ तीवरता तक रह जाता है पर वॉलेंटियर एक तीवर जीवन जीते हैं इस हॉल में आमतोर पर हम वहां से काम करते हैं हमारा ओडियो सिस्टम कहीं और है और अचाना कुनों ने पूरी चीज यहां सेट अप कर दिये यह हमें कुछ परिशानी दे रही है यह टेक्नॉलोजी है आप तो जानते हैं, हम लोग एक्सपर्ट नहीं है तो रात भर लोग काम कर रहे हैं और दिन में भी वो काम कर रहे हैं वो सोते कब है, वो नहीं सोते है यह मेरा अनुभव है मैं ऐसा हूँ कि दिन में कम से कम 20-22 घंटे लगा रहता हूँ हफते के साथ हो दिन क्योंकि काम चल रहा है, अमेरिका में काम चल रहा है दुनिया के हर हिस्से में, जो अलग-अलग टाइम जोन्स में है सुबह के दो बजे अगर मैं अपना फोन उठाऊँ और कोई भी स्वामी या कोई और फोन उठाए तो मैंने कभी भी एक बार भी सुस्त आवाज नहीं सुनी है क्या सद्गुरू, नई, सद्गुरू चाहे रात हो, दिन हो, कोई भी सम्मे हो ये सबसे बड़ा, ये सबसे बड़ा वर्दान है कि आप लगातार ऐसे लोगों के बीच में रहते हैं जो तीवर हैं, जो केंद्रित हैं और जो कुछ भी किये जाने की जरूरत है उसके लिए खुद को समर्पित करने के लिए तयार है ये सबसे बड़ा सुख है जो एक इनसान को मिल सकता है ये सबसे बड़ा सौभाग्य है जो एक इनसान को मिल सकता है और सौभाग्य से ये हमारे पास है झाल झाल